लेकिन पेम मोदी के संदेश से पहले कॉंग्री सध्यक्ष सोनिया गांधी ने एक वीडियो जारी करके देशवासियों को संबोधित किया है सोनिया गांधी ने लोगों से लोगडाउन का पालन करने और अपनी सुरक्षा के लिए सजग रहने की अपील की है मेरे प्यारे देशवासियों आप सभी को नमस्कार मुझे उमीद है कि इस कोरोना महमारी संकर्ट की दोरान आप सब अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे सबसे पहले मैं इस संकत की समय में भी शांती धैर्य और सयम बनाए रखने के लिए सभी देशवासियों को दिल से धन्यवाद करती हूँ आशा करती हूँ कि आप सभी लोगताउन का पूरे तह पालन कर रहे होंगे आप सभी दूरी बनाए रखने का पूरे तह पालन करे अपने अपने घरों में रहें समय समय पर अपने हाथ धोते रहें बहुत ज्यागा जरूरी कोने पर ही घर के बहर कादम रखे और वो भी मास्क चुनी या गंचा लगाकर आप सभी इस लराई में सयोग करें आज कुरोना के इस संकत से निपठने में आप सभी का इस लराई में खड़े रहने से बरी धिश्बक्ती और क्या हो सकती है हम इस मुश्किल समय में आपके परिवार जनों पती पत्नी बच्चों माता पिता के त्याग और बालिदान को कभी नहीं भूल सकते जोखिल होने के बवजूद भी आपके सयोग और समर्तन से ही आप इस लराई को लड़ पार रहे हैं इनको धन्यवाद देने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है